Hello students, myself Rajendra Verma, team chemistry. आप लोग मिड सेशन टेस्ट सीरीज बहुत अच्छे से दे रहे हैं, ये मुझे उम्मीद है। आपके मार्क्स अच्छे आ रहे होंगे। इसी टेस्ट सीरीज की श्रृंखला में आज मैं आपसे मिड सेशन सिक्स्थ पेपर जो आपने दिया है इसका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सॉल्यूशन डिस्कस करने जा रहा हूं। आपको इस पेपर में कहीं कोई डाउट रह गया है तो आप ये वीडियो देख करके अपने उस डाउट को अच्छे से दूर कर दें, ताकि फ्यूचर में आप जब एग्जाम देने जाएंगे तो आपको उस तरह का कोई डाउट ना रहे। करें शुरू बेटा। सबसे पहले हम इसमें सेक्शन ए को देखते हैं। ठीक है, आप देखें सेक्शन ए में आपको एक कंपाउंड दिया है। इस कंपाउंड का आपको एसिडिक मीडियम यूज किया हुआ है। तो कंपाउंड को अगर हम एसिडिक मीडियम में रखेंगे तो क्या पॉसिबिलिटीज हैं, यहां हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। अब हाइड्रोलाइसिस जब इसमें होगा तो उस हाइड्रोलाइसिस से आपको क्या मिलेगा ये देखें। यहां पर हाइड्रोलाइसिस होगा, एसिडिक मीडियम है तो यहां हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। एक तो ये अपर पोर्शन जो है इसका, ठीक है, इसका लोअर पोर्शन आपको क्या देने वाला है, एक ये कंपाउंड देने वाला है लोअर पोर्शन बेटा। अब यहां से जब ये हाइड्रोलाइसिस हम करेंगे तो आपको एक आंसर कुछ इस तरह का भी मिलेगा। ये इनोल फॉर्म है, टोटोमेराइज होकर के C S three C H O बना देगा। आपके पास इन तीनों में से कोई एक P, P है, कोई एक, सॉरी, कोई एक Q है, कोई एक R है, कोई एक S है। Q R S आपके पास इन तीनों में से कौन सा है ये आप दिए गए रिएजेंट से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। करें शुरू। NaOH plus I2 iodoform test, जो Q compound है उसमें रिएक्शन नहीं होने वाली है। तो इनमें से देखो यहां पर आयोडोफॉर्म टेस्ट होगा तो ये तो Q नहीं हो सकता, इसमें आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं होगा, ये क्यों हो सकता है, ये क्यों हो सकता है? इसमें आयोडोफॉर्म टेस्ट हो जाएगा, इसमें क्या होगा, आयोडोफॉर्म टेस्ट आपका हो जाएगा। तो आप देखें आपको क्यों क्या लेना है, एक ऐसा रिएजेंट लेना है जहां पर नो रिएक्शन आनी चाहिए, तो ये आपके पास क्यू हो सकता है। अपने को बाकी टेस्ट भी करके देखने पड़ेंगे। सेकंड है Tollens reagent. Tollens reagent Q के अंदर नेगेटिव टेस्ट दे रहा है, बिल्कुल सही जा रहे हैं यहां तक। थर्ड है आपके पास सोडियम, सोडियम के साथ हाइड्रोजन गैस, सोडियम के साथ क्या है, हाइड्रोजन गैस है, हाइड्रोजन गैस यहां तक भी सही है। फोर्थ है सोडियम बाइकार्बोनेट, नो रिएक्शन बोल रहा है बेटा, तो ये तो गड़बड़ हो गया ना, यहां तो सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ पॉजिटिव टेस्ट आएगा और यहां कह रहा है नो रिएक्शन, तो कुछ और सोचना पड़ेगा क्या हो सकता है। यहां पर अगर मैं इंट्रामोलिक्यूलर एस्ट्रिफिकेशन कंप्लीट कर दूं तो मुझे जो प्रोडक्ट मिलेगा, जरा ध्यान से देखें, वन टू थ्री फोर फाइव, फाइव में फाइव और ये ऑक्सीजन, फाइव कार्बन और एक ऑक्सीजन को अटैच करके एक सिक्स मेंबर्ड रिंग आपको मिलेगी बेटा। मैं इसको यहां लिख लेता हूं, ठीक है, one two three four five. Number one जो है वहां पर एक सी डबल बॉन्ड ओ है, चलो ये मैंने लगा दिया। नंबर थ्री पर एक OH भी अटैच है, ये भी मैंने लगा दिया, ठीक है। अब देखते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ ये नेगेटिव टेस्ट दे रहा है, नेगेटिव टेस्ट दे रहा है ना, देख लो आप इसको, वन टू थ्री, थर्ड पर OH है और ये सारा कंडीशन आ गई। तो Q ये नहीं है, यहां से थोड़ा गलत हो गया ये। अब हम यहां पहुंच गए, यहां पर पहुंच गए, यहां नहीं वहां, यहां तक तीन रिएजेंट तक तो सही था, लेकिन चौथा रिएजेंट बता रहा है आपको कि ये नहीं हो सकता, यहां जाना पड़ेगा, आपको जाना ही पड़ेगा क्योंकि आपको इसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन सॉल्व करना है। अब आर और एस की बात करें, आर में आयोडोफॉर्म टेस्ट से येलो प्रेसिपिटेट, येलो प्रेसिपिटेट, तो आर और एस अभी कुछ कंफर्म नहीं है। Tollens reagent no reaction, ketone में टॉलन रिएजेंट नहीं टेस्ट देता है, लेकिन एल्डिहाइड में मिरर टेस्ट देता है। समझ में आ गया बेटा, ये आर होगा और ये क्या होगा, एस होगा। आर और एस कंफर्म हो गए, अब तो कुछ देखने की जरूरत नहीं। क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। कंपाउंड एस इज, यौगिक एस क्या है, ये रहा बेटा एस।
बात समझ में आ गई? ठीक है, बात क्लियर है ना? आगे चले, इसका एक पार्ट और है, आप इस स्ट्रक्चर को अच्छे से दिमाग में रखेंगे बेटा, ठीक है, और एक आर को याद रखेंगे। अभी हमने जो इसको सॉल्व किया था, एस तो पता लग गया, ये तो हमने सॉल्व किया था कि आर है, और एक मैंने यहां पर स्ट्रक्चर लिखी थी वन टू थ्री फोर फाइव, और यहां एक OH था जिसको हमने क्या डिक्लेयर किया था, Q। अब देखो इस क्वेश्चन में कंपाउंड Q, Q पूछा है बेटा आपसे, वो देखो किससे मैच कर रहा है, one two three four five, one two three four, one two, OH third position पर होना चाहिए, OH कहां होना चाहिए, थर्ड पोजीशन पर होना चाहिए, और OH थर्ड पोजीशन पर है। आंसर क्या आ गया बेटा, सेकंड। बात समझ आ रही है, बात क्लियर हो गई? ठीक है, आगे चले। नेक्स्ट आपके पास एक और पैराग्राफ है, इस पैराग्राफ से रिलेटेड आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। इस पैराग्राफ को आप अच्छे से देखें, आपको इसे कहीं ना कहीं पैराग्राफ के अंदर इस तरह क्वेश्चन में कहीं ना कोई कोई हिंट छुपी होती है, आपको उस हिंट को लेकर के क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना, कर लेना होता है। चलो देखें क्या हिंट है। आपके पास कंपाउंड ए ऐसा है जो ऑप्टिकली एक्टिव है, सोडियम मेटल से रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस रिलीज कर रहा है। ठीक है, ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड का ऑक्सीडेशन करेंगे तो कंपाउंड are है और आर में क्लोरोफॉर्म टेस्ट बन रहा है, आर में क्लोरोफॉर्म टेस्ट बन रहा है, यह भी ध्यान रखना है। कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 temperature के साथ यूज कर रहे हैं, यहां पर ये आ रहा है, फिर ओजोनोलाइसिस, HBr, सारी कंडीशन आपको दे रखी है। देखो थोड़ा सा कहीं से हिंट पकड़ो इसके अंदर कहां से, देखो ध्यान से, बहुत अच्छा हिंट दिया हुआ है इसमें। यहां देखो, यहां आपको हिंट मिलेगा, बेंजीन का फ्रिडल क्राफ्ट एसाइलेशन कंप्लीट किया, बेंजीन का फ्रिडल क्राफ्ट एसाइलेशन कंप्लीट किया तो आपको कंपाउंड ई मिल गया, कंपाउंड ई मिल गया बेटा आपके पास C six H five C O C H three.
ये कंपाउंड ई है, पता लग गया। अब यहां देखो क्या कह रहा है, C three H six O दे रखा है बेटा, C three H six O में आयोडोफॉर्म टेस्ट लग रहा है। तो अब इसमें क्या हो सकता है, आप इसमें क्या सोच सकते हैं, आप इसमें सोच सकते हैं C S three C H two C H O C three H six O, लेकिन इसमें आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं है, ड्रॉप कर दो इसको। और क्या सोच सकते हो इसमें, C S three C O C S three सोच सकते हो आप इसके अंदर, और ये आयोडोफॉर्म टेस्ट देता है। तो ये आपके पास हो गया एफ, ये ई है, ये एफ है। ये ई और एफ कहां से बन रहे हैं, बी से, और कौन सा प्रोसेस, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस। किससे बन रहे हैं, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस। तो अगर मैं इन दोनों को कनेक्ट कर दूंगा तो मुझे वापस बी मिल जाएगा। कनेक्ट करने के लिए मुझे क्या करना है, इसमें से ऑक्सीजन रिमूव करना है, इसमें से ऑक्सीजन रिमूव करना है। तो बी की बात करूं तो C six H five C C S three, इसका जो ऑक्सीजन है, इसका जो ऑक्सीजन है उसको रिमूव कर दो, और इसका जो ऑक्सीजन है उसको रिमूव कर दो, ये बी हो गया बेटा आपके पास। अच्छे से समझ लो इसको, देख लो। एचबीआर से रिएक्शन करवाने पर कायरल प्रोडक्ट बनना चाहिए। देखो कायरल बन रहा है क्या, देखो कायरल बन रहा है क्या। और इस क्वेश्चन में आपके पास कंपाउंड सी भी पूछा हुआ है, तो चलो सी के आंसर ही मिल जाएगा अपने को डायरेक्ट यहां से। अगर एचबीआर से रिएक्शन करवाओगे तो रिएक्शन कौन सा होगा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होगा, और आपको मोर स्टेबल कार्बोकेटाइन कंसीडर करना है। तो इसमें आपके पास यहां से मोर स्टेबल कार्बोकेटाइन जनरेट होने वाला है। तो इसमें जब मैं एचबीआर ऐड करूंगा तो आंसर आएगा C six H five C B R C S three C H C S three C S three. ये सी बना बेटा आपके पास। देखो सी कौन सा है ऐसा, चेक करो, मिला कहीं, ये रहा। एक क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया। अब और देखें आगे, यहां तक इतना से हमारे को एक क्वेश्चन सॉल्व हो गया हमारा। अब बी को आप कहां से बना रहे हो, बी एल्कीन है, और ये एल्कीन कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 की प्रेजेंस में बन रही है। इसका मतलब कहीं ना कहीं डिहाइड्रेशन हो रहा है, कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, डिहाइड्रेशन, निर्जलीकरण हो रहा है। तो इसका मतलब है ए आपके पास अल्कोहल है, अल्कोहल में सोडियम मेटल ऐड करते हैं, हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाती है। बात समझ में आ रही है? बस अब इसको ध्यान में रखना है, इसको ध्यान में रखना है, क्योंकि हमारा एक पार्ट तो सॉल्व हो गया। अब यहां से हमें ए को आइडेंटिफाई करना है, आर को आइडेंटिफाई करना है और एस को आइडेंटिफाई करना है। यहां से ये क्लियर हो रहा है ए एक अल्कोहल है और वो भी ऑप्टिकली एक्टिव है। इस ए का ऑक्सीडेशन करेंगे, आर बनेगा और आर में क्लोरोफॉर्म होना चाहिए, क्लोरोफॉर्म रिएक्शन पॉजिटिव आनी चाहिए आर के साथ। ठीक है, आगे चलें, वो स्ट्रक्चर आप ध्यान रखेंगे थोड़ा सा।
तो हम कहां तक पहुंच गए थे बेटा? हम पहुंच गए थे C six H five, ठीक है, C C S three double bond C C S three C S three, यहां तक हम पहुंच चुके थे, यहां तक। अब मुझे अल्कोहल चेक करना है, अल्कोहल क्या होगा, पहले ये चेक होना बहुत जरूरी है, अल्कोहल क्या हो सकता है। तो मैं अलग अलग तरह के अल्कोहल आपको बताता हूं, इसमें पॉसिबिलिटीज देखते हैं। C six H five C O H C S three C H C S three C S three. अगर मैं इस अल्कोहल को लेता हूं तो इसके डिहाइड्रेशन से ये बनेगा, डिहाइड्रेशन से बनेगा, बिल्कुल सही जा रहा है। लेकिन एक आप देखें ऑप्टिकली एक्टिव होना चाहिए, ये भी सही है, ऑप्टिकली एक्टिव भी है, लेकिन एक कंडीशन है, ऑक्सीडेशन होना चाहिए। थ्री डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीडेशन नहीं होगा, थ्री डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीडेशन नहीं होगा, तो जो ये अल्कोहल है ये इस कंडीशन को फुलफिल नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये स्ट्रक्चर नहीं हो सकता है। और देखते हैं क्या हो सकता है फिर, ठीक है, और क्या करें। अगर मैं यहां पर OH लगा के कोशिश करूं, यहां से मैं OH लगाता हूं तो ये कायरल ही नहीं है, ऑप्टिकली एक्टिव ही नहीं है, कायरल नहीं है, ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है, तो ये ऑप्शन भी मेरा खत्म हो गया। चलो इस ऑप्शन को भी हटा देते हैं। और क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं देखते हैं, अपने को तो पॉसिबिलिटीज लेनी पड़ेगी ना बेटा। अगर मैं इसको ऐसे लिख के सोचूं तो इस अल्कोहल का डिहाइड्रेशन करेंगे तो पहले कार्बोकेटाइन बनेगा, फिर रीअरेंज होगा, ये आंसर आ जाएगा, ये आंसर आ जाएगा। चलो देखते हैं कि ये अल्कोहल बाकी रिजल्ट दे रहा है क्या। ये कह रहा है ऑप्टिकली एक्टिव होना चाहिए, बिल्कुल है, यहां तक सही पहुंच गए हम लोग। क्रोमिक एसिड ऑक्सीडेशन, बिल्कुल इसका ऑक्सीडेशन होगा बेटा, इसका ऑक्सीडेशन होगा, बिल्कुल सही जा रहे हैं हम लोग। देख लेते हैं, लास्ट तक पहुंचना पड़ेगा। आर, ये ए, अब आर में क्लोरोफॉर्म टेस्ट हो रहा है, क्लोरोफॉर्म टेस्ट हो रहा है, बिल्कुल सही है, क्लोरोफॉर्म टेस्ट होगा बेटा। आर ये रिमूव होगा, C six H five C C S three C S three C O O N A plus C H C L.
बिल्कुल सही जा रहे हैं। तो अब क्या करना है, कंपाउंड एस, ये एस हो गया, ये कंपाउंड क्या हो गया अपना, एस हो गया। कंपाउंड एस पूछा था आपसे, चेक कर लो वो कौन सा है, ये रहा, कौन सा आंसर आ गया आपका, सेकंड आंसर आ गया बेटा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था एक। अब आपके पास सेक्शन बी है, सेक्शन बी के कुछ क्वेश्चंस को हम सॉल्व कर लेते हैं। देखें ध्यान से, कंडीशंस को अप्लाई करें। पहला पार्ट आपको क्या करना है, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस, और ये ऑप्शंस भी आपको माइंड में होने चाहिए। तो आपको सिर्फ यहां पर रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करना है, यहां पर करना है, ऑप्शंस जरूर ध्यान रखेंगे आप। रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस जब आप इसमें करेंगे बेटा, ये बनेगा। अब आपको इसमें सोडियम बोरोहाइड्राइड ऐड करने के लिए बोला हुआ है। सोडियम बोरोहाइड्राइड कार्बोक्सिलिक एसिड को रिड्यूस नहीं करेगा, लेकिन ये जो एल्डिहाइड ग्रुप है इसको अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा, अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। तो ये आ गया ए, ठीक है। तो पहले देख लेते हैं क्या ऐसा है ए, ऐसा तो नहीं है, क्या ऐसा है, बिल्कुल सही है। एक तो ये आंसर आ गया आपके पास, बात समझ में आ रही है। अब कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 है आपके पास, एक कार्बोक्सिलिक एसिड है, एक अल्कोहल है, तो इन दोनों से क्या हो जाएगा, इंट्रामोलिकुलर एस्ट्रिफिकेशन, अंतः अणुक एस्ट्रीकरण हो जाएगा बेटा। वन टू थ्री फोर फाइव और ऑक्सीजन को ऐड करके सिक्स मेंबर्ड रिंग आपको जनरेट करनी है। ये सिक्स मेंबर्ड हो गया, one two three four five, oxygen को ऐड करके सिक्स हो गया। नंबर फोर पर एक सी एस थ्री भी है, नंबर फोर पर आपके पास एक सी एस थ्री भी है। कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होना चाहिए बेटा। ये कंपाउंड क्या हो गया आपके पास, बी। देखो बी ऐसा है या ऐसा है, चेक करो कौन सा आएगा बी, ये। तो इस क्वेश्चन में आपके पास सेकंड और फोर्थ दो आंसर है, सेकंड भी है और फोर्थ भी है, ठीक है।
Read the following reaction sequence carefully and identify which reaction sequence will form meta-nitrobenzoic acid. Meta-nitrobenzoic acid आपके पास फाइनल आंसर आना चाहिए। चलो देख लेते हैं। साइनाइड है, डाइबोल H, डाइल्यूटेड H2SO4, तो आपको यहां पर क्या मिलेगा बेटा? CHO। CHO Meta directing होता है, नाइट्रेशन करवाएंगे, नाइट्रेशन करवाएंगे तो CHONO2 आ गया, बिल्कुल सही है। टॉलेंस रिएजेंट ऐड करेंगे तो यहां इसका एल्डिहाइड का क्या हो जाएगा? ऑक्सीडेशन हो जाएगा, तो ये आपको क्या बना के देगा? COOHNO2। तो मेटानाइट्रो बेंजोइक एसिड इससे तो बन रहा है, इससे बन रहा है। सेकंड में देखें, सेकंड में आप देखें नाइट्रेशन पैरा पोजीशन पर होगा, नाइट्रेशन कहां होगा? पैरा पोजीशन पर होगा, तो आगे के ऑप्शन ही खत्म हो गए, कोई मतलब ही नहीं है। हमें तो मेटा चाहिए, हमें क्या चाहिए? मेटा नाइट्रो चाहिए, मेटा नाइट्रो, तो ये तो आंसर नहीं आएगा। इसमें नाइट्रेशन मेटा पोजीशन पर हो रहा है, बिल्कुल सही जा रहा है यहां तक तो। SnCl2 HCl diluted HCl, ये रिडक्शन है बेटा, तो ये क्या करेगा? साइनाइड का रिडक्शन करेगा, स्टीफन रिडक्शन। साइनाइड को किसमें कन्वर्ट करेगा? स्टीफन रिडक्शन के थ्रू CHO में कन्वर्ट कर देगा। लेकिन SnCl2 HCl NO2 को किसमें कन्वर्ट कर देता है? NH2 में कन्वर्ट कर देता है, जबकि हमें क्या चाहिए? मेटा नाइट्रो चाहिए, जो कि आगे पॉसिबल नहीं है। KMnO4 इसका ऑक्सीडेशन NO2 group में नहीं करेगा, NO2 group में नहीं करेगा। N2Cl NO2 आएगा, लेकिन यहां पर आगे रिएक्शन पॉसिबल नहीं होगी। नाइट्रोबेंजीन एफसीआर रिएक्शन शो नहीं करता है, नाइट्रोबेंजीन एफसीआर रिएक्शन शो नहीं करता है, तो आपके पास इसमें ये फर्स्ट आंसर है। Which of the following reaction can be used to prepare condensation polymer? चलो देखते हैं बेटा, क्या है ये कंपाउंड आपके पास? ईस्टर है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड इसको रिड्यूस करेगा तो आपको मिलेगा C S three C H two O H two moles plus आपको मिलेगा यहां पर इथाइलिन ग्लाइकोल क्या मिलेगा? इथाइलिन ग्लाइकोल। और इथाइलिन ग्लाइकोल इस कंपाउंड के साथ कंडेंसेशन पॉलीमर बनाता है। बना सकते, क्या कह रहा है क्वेश्चन देखो ध्यान से। आपको इसके साथ यहां कोई कंपाउंड बन रहा है जो इसके साथ पॉलीमराइजेशन करने से क्या बनाएगा? संघनन बहुलक कंडेंसेशन पॉलीमर। तो टरथैलिक एसिड और इथाइलिन ग्लाइकोल से आप कंडेंसेशन पॉलीमर बना सकते हैं। तो ये तो बना रहा है। दूसरे में KMnO4 इसका ऑक्सीडेशन करेगा, दोनों का ऑक्सीडेशन कर देगा। चलो देख लेते हैं, दोनों का ऑक्सीडेशन कर रहा है। COOH, COOH, ethyl alcohol H2SO4 esterification हो गया बेटा इसका। COO C2H5 COO C2H5 esterification हो गया बेटा, ठीक है। अब ईस्ट्रीफिकेशन हो गया यहां पर, ये क्या बन गया? डाई इथाइल टरथैलेट। क्या बना? डाई इथाइल टरथैलेट बना। और डाई इथाइल टरथैलेट भी इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ कंडेंसेशन पॉलीमर कर बनाता है। और वो पॉलीमर कौन सा होता है? टेरलिन। इसमें भी प्रोडक्ट टेरलिन है, इसमें प्रोडक्ट टेरलिन है, ठीक है। ये बना रहा है कंडेंसेशन। यहां पर आप देखें ध्यान से, हॉफमान डिग्रेडेशन हो रहा है। क्या हो रहा है बेटा? हॉफमान डिग्रेडेशन हो रहा है। तो इसमें से CO2 CO2 को अगर मैं रिलीज कर दूं तो NH2 CH2 whole 6 NH2 बन रहा है, हेक्सामिथाइलिन डाइअमाइन बन रहा है। हेक्सामिथाइलिन डाइअमाइन इस कंपाउंड एडिपिक एसिड के साथ रिएक्ट करके कंडेंसेशन पॉलीमर बनाता है नाइलॉन 6,6। ये भी कंडेंसेशन पॉलीमर बनाता है। कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 के साथ अगर मैं इसको हीट करूंगा तो यहां पर एक डिहाइड्रेशन प्रोसेस होगा। यहां पर क्या होगा? एक डिहाइड्रेशन प्रोसेस होगा। तो CH2 double bond C CH3 COOH, alcohol add करूंगा मैं इसमें, तो CH2 double bond C CH3 COO CH3। अब यहां पर पॉलीमराइजेशन अगर आप करेंगे, पॉली इसको पहले अल्कोहल ऐड करना है, अल्कोहल की रिएक्शन करवानी है, उसके बाद आपको पॉलीमराइजेशन करना है। तो इसके पॉलीमराइजेशन से आपको क्या मिलने वाला है? Polymethyl methacrylate addition polymer, polymethyl methacrylate addition polymer PMMA मिलेगा, जो एडिशन पॉलीमर है, कंडेंसेशन नहीं है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड आंसर आएगा। क्या आंसर आएगा बेटा इसका? First second and third answer आएगा।
नेक्स्ट में देखें, वन इक्विवेलेंट है आपके पास, तो क्या हो सकता है बेटा, इनमें से स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल कौन सा होगा, नाइट्रोजन। तो ये इस पर अटैक करेगा, ये यहां जाएगा, फिर ये वापस लौट के आएगा, ये यहां से रिलीज हो जाएगा, यही प्रोसेस होगा। तो आपके पास कुछ ऐसा रिजल्ट होगा बेटा, नाइट्रोजन और इसके ऊपर अटैच हो गया सी एच ओ, ये आंसर आएगा आपके पास। देखो इनमें से क्या आ रहा है, C S three, C H O H, C S two, C S two, N H C H O, first answer आ रहा है, ये आंसर नहीं आएगा, ठीक है, और, और इसके अंदर कोई भी आंसर नहीं आएगा, तो आंसर इसका फर्स्ट है। नेक्स्ट देखिए अगले क्वेश्चन में देखो क्या किया हुआ है। एक रिएजेंट है, रिएक्टेंट आपके पास आर है, आर का रिडक्शन कर रहे हो तो ये कंपाउंड मिल रहा है आपको। आर में डीएक्टिवेटेड पैलेडियम है, हाइड्रोजनेशन कर रहे हैं, फिर उसके बाद K M N O four S आपको ऑक्सीडेशन करना है, कंपाउंड एस है, ये रिजल्ट है। एस की कंडीशन है, एस कैसा होना चाहिए, ऑप्टिकली इनएक्टिव होना चाहिए, प्रकाशिक अक्रिय होना चाहिए, कंडीशन जरूरी है। और आर के केस में आपको आइडेंटिफाई करने में हेल्प दी हुई है कि ये पॉजिटिव टेस्ट देता है विद टॉलन रिएजेंट। Are में टॉलन रिएजेंट के साथ पॉजिटिव टेस्ट देता है बेटा। सिल्वर मिरर टेस्ट जरूरी नहीं है, आपको पता है aldehyde silver mirror test show करेगा, लेकिन जो टर्मिनल एल्काइंस होती हैं वो टॉलेंस रिएजेंट के साथ रिएक्ट करती हैं और व्हाइट प्रेसिपिटेट बनाती है। ये पॉजिटिव टेस्ट है। क्या है ये? पॉजिटिव टेस्ट है बेटा। तो आर गिव्स पॉजिटिव टेस्ट, तो ये तो बेटा पहले रिजेक्ट हो गया, इसको तो भूल ही जाओ, ठीक है, बात समझ में आ रही है, तो इसको तो भूल जाओ। यहां पर टर्मिनल है, यहां पर टर्मिनल है, ये आपका आर हो सकता है, लेकिन कंडीशन है, पहले कंडीशन देखें। ये प्लेटिनम H2 add करेंगे तो ये इसमें कन्वर्ट हो जाएगा क्या, देखें कार्बन कितने यहां पर आपके पास वन टू थ्री फोर कार्बन होने चाहिए, वन टू थ्री फोर कार्बन है, वन टू थ्री फोर कार्बन है, बिल्कुल सही दिया हुआ है। इसमें भी वन टू थ्री फोर कार्बन है, बिल्कुल सही दिया हुआ है। यहां तक तो इनमें से कोई एक हो सकता है, आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है अपन। अब इसमें क्विनोलिन ऐड करेंगे, डीएक्टिवेटेड ऐड करेंगे, तो ये जो पोर्शन है आपका किसमें कन्वर्ट हो जाएगा जरा देख लेते हैं। C H two, C H two, फिर आपके पास है C H double bond C H two, इसमें भी ऐसा ही होगा, C H two C H two C H double bond C H two, ठीक है। फिर इसका आपको ऑक्सीडेशन करना, ऑक्सीडेशन करेंगे तो यहां से भी बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, यहां से भी बॉन्ड ब्रेक होगा, यहां से भी ब्रेक होगा और यहां से भी ब्रेक होगा। एस में आपके पास सिक्स ऑक्सीजन होने चाहिए, यानी कि तीन सी डब्ल्यू एच ग्रुप आएंगे, तीन सी डब्ल्यू एच ग्रुप आएंगे, बिल्कुल सही है। यहां पर सी डब्ल्यू एच आएगा, यहां सी डब्ल्यू एच आएगा, यहां पर भी सी डबल ओ एच आएगा, इसमें सी डबल ओ एच यहां पर आएगा, सी डबल ओ एच यहां पर रहेगा और सी डबल ओ एच यहां पर रहेगा। अब एस की कंडीशन है, एस इज ऑप्टिकली इनएक्टिव, प्रकाशिक अक्रिय होना चाहिए बेटा। C H two, C H two, C W H, C H two, C H two, C W H, तो ये कार्बन कायरल नहीं है, देखो ध्यान से, C H two, C H two, C W H, C H two, C H two, C W H, chiral नहीं है, इसको देखो ध्यान से, C H two, C H two, C W H, यहां देखो C H two, C H two, C H two, फिर सी डब्ल्यू एच, यानी कि इसका ये सेंटर क्या बन जाएगा, कायरल सेंटर बन जाएगा। अगर हम इसको यहां से हटा करके सोचेंगे, देखो बेटा मैं इसको आपके सामने स्ट्रक्चर बना के बताता हूं ताकि आपको कोई डाउट नहीं रहे, ठीक है। इसमें आपके पास यहां सी डब्ल्यू एच आ रहा है, ठीक है, यहां पर सी ओ ओ एच आ रहा है और यहां पर सी ओ ओ एच आ रहा है। तो C S two, C S two, ये रहा सी एस टू, फिर ये रहा सी एस टू, ये कायरल नहीं है, लेकिन इसकी मैं जब बात करूंगा ये कायरल है, C S two, C S two, C S, देखो ध्यान से, इसने साफ लिखा है क्वेश्चन में S is optically inactive, S प्रकाशिक अक्रिय है, तो ये प्रकाशिक अक्रिय है, ये कहां से बन रहा है, सेकंड से बन रहा है बेटा, तो ये आपका कैंसिल हो गया। One mole of S can consume three moles of sodium bicarbonate, बिल्कुल सही है, तीन सी डब्ल्यू एच है तो तीन मोल कंज्यूम हो जाएंगे, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका सेकंड और फोर्थ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास देखें, identify correct statement about lactose, ठीक है। लैक्टोज एक डाइसेकेराइड होता है, लैक्टोज की स्ट्रक्चर आपके माइंड में सेट होनी चाहिए बेटा। लैक्टोज एक डाइसेकेराइड है, लैक्टोज बनता किससे है, गैलेक्टोज और ग्लूकोज से बनता है, गैलेक्टोज और ग्लूकोज से। गैलेक्टोज का C1 carbon और ग्लूकोज का C4 carbon दोनों जो है ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड के थ्रू कनेक्ट होते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं। It is a reducing sugar and does not show mutarotation. यहां तक तो सही है बेटा, यहां तक तो सही है, लेकिन ये कह रहा है does not show mutarotation, ये गलत है।
परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन नहीं, ये गलत है। जो रिड्यूसिंग शुगर है वो म्यूटा रोटेशन शो कर देता है। तो आपसे, आपको इसमें बताना था करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन बताना है, तो ये गड़बड़ हो गया, तो ये आंसर नहीं आएगा। Acetylation of lactose prove that 8 OH groups are present in it. अगर हम लैक्टोज का एसिटाइलेशन करते हैं तो यहां पर ये रिजल्ट कह रहा है कि 8 OH होते हैं, तो क्या ये ऐसा पॉसिबल है? आपको अगर लैक्टोज की स्ट्रक्चर नॉलेज में नहीं है तो, तो प्रॉब्लम में आ जाओगे आप। अगर लैक्टोज की स्ट्रक्चर आपके पास नहीं है तो आप बेटा प्रॉब्लम में आने वाले हो। यहां पर एक OH, CH, OH attach होता है, इस पर OH अटैच होता है, एक इस पर OH अटैच होता है, एक इस पर OH, ये तो ग्लाइकोसाइड बॉन्ड के थ्रू कनेक्ट हो जाते हैं। इसमें एक OH अटैच होता है, एक इसमें OH अटैच होता है, एक इसमें OH अटैच होता है, एक इसमें OH अटैच होता है। ऊपर नीचे अल्फा बीटा आप देख लेना, ठीक है। तो 1 2 3 4, 1 2 3 4, टोटल 8 OH ग्रुप्स अवेलेबल हैं, बिल्कुल सही है। ये ऊपर नीचे डायरेक्शन आप चेक कर लेना, ठीक है। तो ये सही है। It contains beta one four glycoside, बिल्कुल सही है, बीटा वन फोर ग्लाइकोसाइड होता है, लेकिन कहां होता है? फर्स्ट कार्बन गैलेक्टोज का और फोर्थ कार्बन ग्लूकोज का। यहां क्या लिखा है? फर्स्ट कार्बन ग्लूकोज का, फोर्थ कार्बन गैलेक्टोज का, जो कि गलत है। तो इसका आंसर क्या है बेटा? सेकंड एंड थर्ड, ठीक। अब हम चलते हैं आपके सेक्शन डी में। न्यूमेरिकल वैल्यू इंटीजर नॉन आपके पास है, देख लेते हैं। How many amino acids contain aromatic ring? Aromatic ring बोला है, बेंजीन रिंग नहीं बोला मैंने, ठीक है, एरोमेटिक रिंग बोला है बेटा। तो ये तभी पॉसिबल है जब आप, आपको आपके एनसीईआरटी में दिए हुए 20 अमीनो एसिड्स की स्ट्रक्चर अच्छे से याद हो। अगर वो स्ट्रक्चर याद नहीं है तो ये क्वेश्चन आपका छूट गया होगा बेटा, ठीक है। तो इसके अंदर ये चार अमीनो एसिड ऐसे हैं जिनमें एरोमेटिक रिंग है, जिनमें क्या है, एरोमेटिक रिंग है, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बाकी किसी में भी एरोमेटिक रिंग अवेलेबल नहीं है। तो इसका इंटीजर वैल्यू कितनी आ जाएगी? 4। How many of the following amines can be prepared? Can be prepared by Gabriel phthalimide synthesis. इससे बनाने के लिए आपके पास aliphatic primary amine best result होता है बेटा। एलिफेटिक प्राइमरी अमाइन को आप इजीली प्रिपेयर कर सकते हैं, और एलिफेटिक प्राइमरी अमाइन में भी कंडीशन है। आप देखें जब आप गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस करते हैं तो N नेगेटिव है, इसकी रिएक्शन आर एक्स के साथ होती है तो आपको एन आर मिलता है। फिर आज का हाइड्रोलाइसिस करके आप प्राइमरी अमाइन क्या बनाएंगे, हाइड्रोलाइसिस करने के बाद प्राइमरी अमाइन। ये एस एन टू प्रोसेस है, तो यहां पर आर एक्स ऐसा होना चाहिए जो एस एन टू के लिए सूटेबल हो। अगर एस एन टू के लिए सूटेबल नहीं है तो आप वो यूज नहीं कर सकते। तो देखो बेंजाइल अमाइन, बेंजाइल अमाइन एक प्राइमरी अमाइन है और इसको बनाने के लिए क्या लिया गया होगा, C six H five C H two X लिया गया होगा, इसमें एस एन टू रिएक्शन पॉसिबल है तो ये बनाई जा सकती है। टर्सरी ब्यूटाइल अमाइन नहीं बना सकते बेटा, टर्सरी ब्यूटाइल अमाइन नहीं बना सकते क्योंकि टर्सरी ब्यूटाइल अमाइन के लिए मुझे ये लेना पड़ेगा और थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड में एस एन टू रिएक्शन नहीं रहता है, एलिमिनेशन हो जाएगा। नॉर्मल प्रोपाइल अमाइन बिल्कुल सही है। एनिलीन नहीं आएगा, एनिलीन नहीं आएगा क्योंकि एनिलीन के लिए आपको यहां पर क्या लेना पड़ेगा, एराइल हैलाइड लेना होगा और aryl halide nucleophilic substitution reaction show नहीं करता है। विनाइल अमाइन भी नहीं ले सकते, ट्राई इथाइल अमाइन भी नहीं ले सकते, डाई मिथाइल अमाइन भी नहीं ले सकते आप इसमें, एन मिथाइल एनिलीन भी नहीं ले सकते। तो आपके पास इंटीजर वैल्यू की बात करें तो इंटीजर वैल्यू कितनी आ रही है आपके पास, टू आ रही है बेटा, देखो ध्यान से, ठीक है। कंडीशन ध्यान रखनी है, गैब्रियल थैलेमाइड में जो आर एक्स है वो कैसा होना चाहिए, जिसके अंदर S N two reaction easily complete हो सकती हो, इजीली कंप्लीट हो सकती हो, उसी के लिए सूटेबल मेथड है। How many compounds among the following will undergo diazo coupling reaction in acidic medium और इन अल्कलाइन मीडियम? कितने यौगिक ऐसे हैं जो एसिडिक और अल्कलाइन मीडियम में डाई एजो कपलिंग रिएक्शन देते हैं बेटा, ये देखना है। डाई एजो कपलिंग रिएक्शन किसके साथ, डाइजोनियम क्लोराइड के साथ। क्या जरूरी है, बेंजीन रिंग के साथ अटैच होना चाहिए strong plus M effect donor group. Phenol भी हो सकता है, एनिलिन भी हो सकता है, ठीक है, प्लस एम इफेक्ट काम करने वाला होना चाहिए। तो एक ये आ जाएगा, एक ये आ जाएगा, ये नहीं आएगा, एक ये आ जाएगा, एक ये आ जाएगा, ये नहीं आएगा क्योंकि यहां पर और यहां पर आप देखें क्या इफेक्ट लग रहा है, S I R, S I R लगने से इसका प्लस एम काम नहीं करेगा, ठीक है, एक ये आ जाएगा। तो one two three four five, integer value कितनी होगी बेटा, फाइव, इंटीजर वैल्यू फाइव है। बात क्लियर हो गई, ठीक है।
दो रिएक्शन दे रखी है आपको, बस इस रिएक्शन को आपको क्या करना है, कंप्लीट करना और बैलेंस करना है। ये पहली रिएक्शन कौन सी है? Hofmann degradation. अच्छे से याद कर लो, हॉफमान डिग्रेडेशन में NaOH के कितने मोल काम में आते हैं बेटा? 4 मोल। ये कौन सी है? Carbyl amine reaction, isocyanide test. Isocyanide test में KOH के कितने मोल काम में आ जाते हैं? 3। तो आपसे पूछा है x प्लस वाई, तो 4 प्लस 3 7, इंटीजर वैल्यू क्या आ गई आपके पास? 7। एक, ये तो इक्वेशन बैलेंस करने से हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। अब आपको क्या दिया है? एसिटिक एनहाइड्राइड एक्सेस में दिया है और ये कंडीशन दे रखी है। बेटा ये प्रोसेस है आपके पास एसिटाइलेशन। कैसा प्रोसेस है? एसिटाइलेशन। एसिटाइलेशन NH2 ग्रुप का भी होता है, अमाइन ग्रुप का, और अल्कोहल ग्रुप का भी होता है, OH ग्रुप का भी होता है, फिनॉल ग्रुप का भी हो जाता है। तो आपको देखना है, आपको पता, ये पता होना चाहिए कि आपने एक्चुअल एसिटाइलेशन में क्या किया है। जब आप एसिटाइलेशन करवाते हैं तो कुछ ऐसा बनता है प्रोडक्ट, ये तो बनता है, ये रिमूव हो जाएगा, इधर से ये रिमूव हो जाएगा। तो इस, ये जो आपके पास यहां जो कंपाउंड है उसमें से एक हाइड्रोजन रिलीज हो जाता है और ये ग्रुप इसके अंदर अटैच हो जाता है। ये प्रोसेस है। अब देखो क्या पूछा आपसे, W1 is molecular mass of dipeptide, ये डाइपेप्टाइड है। W2 is molecular mass of product, जो प्रोडक्ट बना उसका मॉलिक्यूलर मास है। Find out value of X, X क्या है? W2 minus W1 upon 42। W2 minus W1 यानी कि डिफरेंस, इन दोनों के प्रोडक्ट और इसके मॉलिक्यूलर मास का एक डिफरेंस है। आप देखो यहां से आपको आइडिया लग जाएगा। इसका मास कितना है? 43। इसका मास कितना है? 43। और यहां पर जिस हाइड्रोजन को रिमूव किया उसका मास कितना है बेटा? 1। तो डिफरेंस कितना आया? डिफरेंस कितना आ रहा है बेटा? 42 का डिफरेंस आ रहा है। कितना डिफरेंस आ रहा है? 42। एक बार एसिटाइलेशन होता है तो 42 का डिफरेंस आएगा, दो बार एसिटाइलेशन होता है तो 42 को मल्टीप्लाई कर दो 2 से, तीन बार एसिटाइलेशन होता है तो 42 को तीन बार मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तो यहां पर पहले देखेंगे एसिटाइलेशन कहां कहां हो सकता है। एसिटाइलेशन यहां हो सकता है, एसिटाइलेशन यहां पर हो सकता है, यहां नहीं होगा एसिटाइलेशन, यहां पर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसका लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहा है बेटा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसका लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहा है। तो एसिटाइलेशन दो जगह हो रहा है। एसिटाइलेशन कहां हो रहा है? दो जगह आपके पास एसिटाइलेशन हो रहा है। तो डिफरेंस कितना आया?
84। डिफरेंस कितना आया बेटा? 84 आया। और डिवाइड किससे करना है? 42 से। आंसर कितना आ जाएगा? 2। दोबारा समझो इसको। अगर आपको कोई एसिटाइलेशन रिएक्शन में मॉलिक्यूलर मास के बारे में क्वेश्चन बनता है तो सीधा सा है, आपको दोनों के डिफरेंस को कंसीडर करना है। डिफरेंस कितना होगा? यहां पर रिलीज हो रहा है 1 हाइड्रोजन और ऐड हो रहा है आपके पास ये, तो इन दोनों का डिफरेंस निकालो। एक बार एसिटाइलेशन हो रहा है 42 का डिफरेंस, दो बार एसिटाइलेशन हो रहा है तो 84 का डिफरेंस आ गया, तीन बार है तो इसको 3 से मल्टीप्लाई, 4 से मल्टीप्लाई करते चले जाओ, तो आपके पास आंसर कितना आया? इंटीजर वैल्यू कितनी आ गई बेटा आपके पास? 2। इंटीजर वैल्यू क्या है? 2। Identify number of reactions that give aromatic, aromatic product आपको मिलना चाहिए। ये ऐसी रिएक्शन आपको देखें तो देखें पहली रिएक्शन से कोई एरोमेटिक प्रोडक्ट बन सकता है क्या? अगर मैं यहां पर अमोनिया से रिएक्शन करवाने की बात करूं तो ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकता है? यही तो बन सकता है ज्यादा से ज्यादा ये ऐसी तरह का प्रोडक्ट। एरोमेटिक बनने के कोई चांस ही नहीं है, एरोमेटिक बनने के कोई चांस ही नहीं है, क्योंकि एरोमेटिक रिंग होने के लिए आपके पास कुछ ऐसा कुछ स्ट्रक्चर बन जाए तो होगा बेटा। फर्स्ट तो नहीं आएगा, फर्स्ट में तो कोई चांस ही नहीं है एरोमेटिक होने के, फर्स्ट तो छोड़ दो। सेकंड, इसको जब तुम इसके साथ हीट करोगे तो अमोनिया रिलीज होगी ना, ठीक है। देखें इसके अंदर आ, यहां पर और यहां पर ये है, ठीक है। और इसकी रिएक्शन किससे हो रही है बेटा? अमोनिया के साथ हो रही है। तो ये इस पर अटैक करके इसको रिलीज करेगा, तो मैं इसको लिख देता हूं C S three C O H N H two, ठीक है। फिर C H two C H two, ये दो सी एच टू है, ये दो सी एच टू, फिर आपके पास है ऐसा, ऐसे तो है।
ठीक है। अब ये इस पर अटैक करके इसको रिलीज कर दे तो one two three four five member ring आपको मिल रही है, फाइव मेंबर रिंग आपको मिल रही है बेटा, जिसमें यहां पर एन एच आ जाएगा और ओ एच और ओ एच। अब हीट भी किया हुआ है तो इसमें से क्या करेंगे आप, एसिडिक, ये साथ में क्या होगा H two C O three. Acidic medium में अल्कोहल को जब आप हीट करते हैं तो डिहाइड्रेशन हो जाता है, इसके यहां से डिहाइड्रेशन कर देते हैं हम, यहां से डिहाइड्रेशन कर देते हैं। तो जब आप इसको डिहाइड्रेट करेंगे तो कुछ ऐसा रिजल्ट आएगा बेटा, जो कि एक एरोमेटिक है, तो भी क्या है, एक एरोमेटिक है, तो इसमें एरोमेटिक प्रोडक्ट बन रहा है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। सेकंड में प्रोडक्ट बन रहा है, आगे देख लेते हैं। इसमें देखें, हम्म क्या बनेगा बेटा, देख लेते हैं अपन, कुछ ऐसा। यहां भी एसिडिक मीडियम है तो कुछ इस तरह से इसको टोटोमेराइज कर दो, ये एरोमेटिक रिंग बन गई बेटा। ये भी एरोमेटिक बना रहा है, ये भी एरोमेटिक बना रहा है, ये नहीं बना रहा। यहां पर आप चेक करें, ये कौन सा फॉर्म है, कीटो फॉर्म है। एसिडिक मीडियम में ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, इनॉल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। एसिडिक मीडियम में कीटो फॉर्म किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, इनॉल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये भी आ रहा है। इसमें ये नहीं आ रहा, ठीक है, ये एरोमेटिक है, ये भी एरोमेटिक है, ये भी एरोमेटिक है, अपने को इसे चेक करना है, ठीक है। इसका अगर आप करवाएंगे तो एरोमेटिक देख लेते हैं क्या कुछ ऑप्शन आपके पास बन रहा है।
ऐसा बनेगा बेटा। इसमें तो कोई एरोमेटिक कैरेक्टर नहीं आ रहा, इसमें किसी तरह से कोई एरोमेटिक कैरेक्टर नहीं आ रहा है, देख लो ध्यान से, तो आपके पास इसमें नहीं आएगा। तो सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ। आगे चलें, इस रिएक्शन को देखें, आपको इसमें इसको जरूर इंक्लूड करना है बेटा, भूल मत जाना इसको। एल्काइन पर जब आप ये यूज करेंगे तो आपके पास आंसर होगा ऐसा, फिर आप इसको टोटोमेराइज करेंगे, ये आपके पास यहां पर जो आंसर है वही आ गया। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड को आपको इसमें यूज करना है। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड इसको किसमें कन्वर्ट कर देगा बेटा? अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। बात समझ में आ रही है? ठीक है, और चलें। कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 इसको हीट करेगा तो आपको यहां पर दो ऑप्शन मिलेंगे, इसमें सिस ट्रांस दोनों ही होंगे। अब आपको क्या करना है, पहले इसका ओजोनोलाइसिस करना है, वो भी रिडक्टिव, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करेंगे आप। इसका रिडक्टिव, चाहे सिस हो चाहे ट्रांस हो, चाहे सिस हो चाहे ट्रांस हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक तो ये प्रोडक्ट आ रहा है आपके पास, एक इसका ओजोनोलाइसिस कर लें, एक ये आ रहा है बेटा आपके पास। अब आपको क्या करना है, इसमें डाइल्यूटेड KOH भी इसके अंदर ऐड करना है, वो भी टेम्परेचर के साथ। मतलब आपको यहां पर एक क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन और सेल्फ एल्डोल कंडेंसेशन उसको कंसीडर करना है, प्रोडक्ट बताने हैं, लेकिन ये ध्यान रखना है इंक्लूडिंग स्टीरियो आइसोमर जरूर चलना है बेटा। करें सॉल्व बेटा। अब देखो यहां से मुझे एल्डोल कंडेंसेशन को सॉल्व करना है, देख लो आप ध्यान से, ठीक है।
चलो क्या क्या हो सकता है, पहले मैं देखता हूं, इसको ए ले लेता हूं मैं, इसको बी ले लेता हूं मैं, इसको सी ले लेता हूं, ये तो सेम ही है। तो पहले मैं लेता हूं C S three C H double bond C H C H O, तो A plus A self aldol हो गया। अच्छा, और क्या हो सकता है इसके अंदर, C S three C H double bond C C S three C H O, इसके लिए मैंने यूज किया बेटा ए एंड बी को, ठीक है। C S three C H two C H double bond C H C H O, इसमें बी और ए को यूज किया है, ठीक है। ए को बी के साथ यूज कर लिया, बी को ए के साथ यूज कर लिया। और क्या हो सकता है, H C H double bond C H C H O, इसमें मैंने यहां पर सी और ए को यूज किया है बेटा, ये रहा सी और ये रहा A. H C H double bond C C S three C H O, इसमें मैंने ए और बी को यूज किया है, ए और बी को यूज किया, बस और कोई ऑप्शन है ही नहीं अपने पास। तो ये जी आई शो कर रहा है टू, ये जी आई शो कर रहा है टू, ये भी जी आई शो कर रहा है टू, ये जी आई शो नहीं कर रहा है वन, और ये जी आई शो नहीं कर रहा है वन। और कोई ऑप्शन हो सकता है? एक ये भी तो रह गया, इसको भी तो देखना है बेटा। C S three C H two C H double bond C, ये तो भूल गए ना अपन, बी प्लस बी, ये भी तो रह गया। तो ये जी आई शो करेगा टू, तो two plus two plus two six और seven eight plus two ten, integer value क्या आ जाएगी बेटा आपके पास, टेन आंसर आ जाएगा, ठीक। Find out total number of compounds that give positive test with Tollens reagent. Positive test with Tollens reagent आपको देखना है, ये पॉजिटिव टेस्ट देता है। यहां देखें क्या है आपके पास, हेमी एसिटल पॉजिटिव टेस्ट। यहां पर देखें आपके पास hemiacetal positive test, negative test, formic acid positive test, negative test. यहां पर देखें hemiacetal positive test, Alpha hydroxy ketone positive test, one two three four five six, integer value आपके पास क्या होगी बेटा, सिक्स होगी। ठीक है, क्लियर है। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको किसी तरह का इस पेपर में अगर डाउट रहा होगा तो वो ये वीडियो सॉल्यूशन देख करके आप आसानी से क्लियर कर पाए होंगे। फिर भी डाउट है तो आप वीडियो को दोबारा देखें, क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्वेश्चन को रीड करने के बाद आपको ऑप्शन पर भी फोकस करना चाहिए। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। कई बार कुछ ऑर्गेनिक रिएक्शंस अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट बनाती हैं, तो आपको ये देखना है कि उस पर्टिकुलर क्वेश्चन में जो ऑप्शन है वो किस तरह की रिएक्शन से सॉल्व हो रहे हैं। ठीक है, थैंक यू, जय CLC.